शहर की ताज़ा खबरें देखने के लिए INBCN NEWS को यूट्यूब पर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें। मन में जिद हो तो इंसान क्या कुछ नहीं कर सकता। दिन बाई स्कूल के छात्र और सेवानगर के बेहद गरीब परिवार के इकलौते सुपुत्र रितेश संजय राठौड़ ने विपरीत परिस्थितियों के बावजूद भी अपनी जिद के दम पर दसवीं बोर्ड की परीक्षा में चौरानवे पॉइंट साठ फीसदी अंक हासिल कर सबको चौंका दिया। पेश है INBCN संवाददाता जुबैर खान की ये रिपोर्ट। कहते हैं कामयाबी किसी की बपोती नहीं है, ना ही वो किसी को विरासत में मिली है। इसे हासिल करने के लिए निरंतर कड़ी मेहनत, लगन, सकारात्मक नजरिया और खुद पे आत्मविश्वास का गुण होना जरूरी होता है। अपने इसी गुण के दम पर सेवानगर के ईट भट्टी मजदूर संजय राठौड़ के इकलौते सुपुत्र रितेश राठौड़ ने कामयाबी को अपने घर की चौखट पर खींच लाया है। रितेश ने दसवीं की कक्षा की बोर्ड परीक्षा में चौरानवे पॉइंट साठ फीसदी अंक हासिल कर कामयाबी के नई मिसाल कायम की है। वैसे तो दसवीं बोर्ड की परीक्षा में कई बच्चों ने उम्दा प्रदर्शन किया है। कई बच्चों ने अपने तहसील या अपने स्कूल में सबसे अव्वल भी आए हैं, जो कि प्रशंसनीय बात है। लेकिन रितेश की यह कामयाबी इसलिए भी मायने रखती है कि रितेश का परिवार गरीबी रेखा के नीचे आता है। उनके घर में कल तक बिजली नहीं थी। रितेश कभी टॉर्च पे, कभी चिराग के और कभी दिन के उजाले में और रात में मोबाइल टॉर्च की रोशनी में घंटों पढ़ा करता था। रितेश के पिता किसी अन्य पिता की तरह पैसे वाले नहीं, ना ही उनकी कमाई को कोई पुख्ता जरिया है। वे बुआई के मौसम में फिलहाल किसी और के खेत में खेत बटाई पे काम कर रहे हैं। जब हाथ में काम नहीं होता तो वे पूना जाकर ईट भट्टी मजदूरी का काम करते हैं। रितेश की उपलब्धि से बाप होने के नाते उनका सीना चौड़ा तो हो गया, लेकिन मन ही मन में उनको चिंता है कि आगे की पढ़ाई के लिए जो पैसा लगेगा उसका इंतजाम वो कैसे करेंगे। यही वजह है कि कहीं न कहीं उनकी उम्मीदें सरकार से जुड़ी है।
मी रितेशसाठी पुण्याला गेलो कामाला, तिथं वीटभट्टीवर काम करत होतो. पण आमची खूप इच्छा आहे की पोरगं काहीतरी झालं पाहिजे, याच्यासाठी त्याची नाही का गंभीर परिस्थितीतून त्याला आम्ही शिकवतच आहोत सर.
प्रश्न काय?
शासनाले असं सांगणार, आमच्यापेक्षा गरीब असणारे सगळे मुलं, आम्ही बी गरिबीतून निघालेलो, सगळ्याले असं सरकारनं काहीतरी आश्वासन म्हणजे त्याले सरकारनं शासनानं काहीतरी दिलं पाहिजे मदत, हे करावं त्यांना की गरीब कुटुंबातून शिकणारे विद्यार्थीला काहीतरी शिक्षणासाठी काहीतरी त्यांना आर्थिक मदत करावं.
रितेश के घर में उनकी माँ कविता राठौड़ है जो गृहिणी है और एक बहन शिवानी राठौड़ जो पढ़ना चाहती थी, लेकिन घर की हालत और पिता सहित पूरे परिवार का कभी गांव या कभी पूना काम के लिए आना जाना उसकी पढ़ाई में बाधक बन गया और उसने सातवीं कक्षा से पढ़ाई छोड़ दी। रितेश ने INBCN को बताया कि घर में कोई ज्यादा पढ़ा लिखा नहीं और ना ही किसी को कोई नौकरी है। ऐसे में बचपन से ही रितेश की जिद है कि वो कुछ करके जरूर दिखाएगा। घर की गरीबी और विपरीत हालात में रितेश ने चौरानवे पॉइंट साठ फीसदी अंक खुद ही कह रहे हैं कि रितेश ने कुछ तो जरूर किया है।
आम आमच्या परिवारामध्ये तर कोणी काही शिकून काही बनलं नाही. तर माझी इच्छा होती की आपण तरी काही ना काहीतरी बनावं. त्यासाठी मी सकाळी सहाला उठत जाव अँड सकाळी सहाला उठून नऊपर्यंत अभ्यास करत जावं. नंतर नऊपासून तर मग इथून पैदल जाऊन फाट्यावरपासून गाडी तिथून माझी ट्युशन होती तर नऊ वाजता. तर मी नऊ वाजता ट्युशनला जात जाव. तिथून लगेच ट्युशन सुटल्यानंतर दहा वाजता ट्युशन सुटायची. तर मी शाळेच्या गच्चीवर जाऊन मग बारा वाजेपर्यंत अभ्यास करायचा. मग बाराला शाळा भरायची. आणि संध्याकाळी मी सहाला घरी येत जाव तर सहापासून तर मी दहा वाजेपर्यंत अभ्यास करायचा. घरात तर घरात लाईट नव्हती पण मी बॅटरी किंवा टॉर्चच्या मदतीने काम केलं अभ्यास केला. तर लाईफमध्ये जिद्द ही फार महत्त्वाची असते. जिद्द आणि हार्डवर्क जो करतो तोच पुढे जातो.
रितेश के पिता के दोस्त गजानन वाघमारे पेशे से सलून मालक है, जिन्होंने रितेश को अपनी हैसियत से समय समय पर आर्थिक तौर पर मदद भी की है। रितेश का पुणे की किसी स्कूल से दाखिला निकाल कर लाना हो या दिग्रस की दिनबाई स्कूल में आठवीं कक्षा में दाखिला कराना हो, ये सब काम उन्होंने दिल से किए। रितेश की कामयाबी ने उन्हें भी भाव विभोर कर दिया है।
फाट्यावरून ॲटोमध्ये बसून यायचा शंकर टाकीजवर माझं सलूनचं दुकान आहे. त्या दुकानामध्ये हा येऊन बसला म्हणजे तिथंसुद्धा पुस्तक उघ उघडून बसायचा अभ्यास करायचा. मग वेळोवेळी याला काही लागणारे पेन वह्या काही पैसे पुस्तकं अशी थोडीफार जास्त नाही थोडीफार मदत मी या मुलाला केली. आज हा मुलगा दहावीमध्ये चौऱ्याण्णव पॉईंट साठ टक्के मार्क घेऊन पास झाला याचा मला खूपच आनंद झालेला आहे. असं वाटते की खरोखरच माझ्या छोट्याशा कर्माचं हे फळ आज मला या ठिकाणी या रितेच्या रूपाने मिळालेलं आहे. याचे वडील खूप मेहनती कष्टिक आहेत. यांची इच्छा आहे की या मुलांना डॉक्टर व्हावं खूप मोठं शिकावं कारण यांच्या पिढीमध्ये आत्तापर्यंत कोणीच शिकलेलं नाही आहे.
कुल मिलाकर रितेश ने गरीबी और विपरीत स्थितियों का मुकाबला कर अपने लक्ष्य को प्राप्त किया है। रितेश की उपलब्धि से न सिर्फ उनका परिवार बल्कि उनका गांव सेवानगर भी गौरवान्वित महसूस कर रहा है। औरों को प्रेरित करने वाली रितेश की कामयाबी वाकई ही तारीफ काबिल है। INBCN NEWS के लिए जुबेर खान की रिपोर्ट।